Triphala, आंवला, हरड़, बहेड़ा, इन तीन चीज़ों के कॉम्बिनेशन से बनने वाला आयुर्वेद की सबसे स्ट्रॉन्ग दवाइयों में से एक त्रिफला के बारे में आज हम जानेंगे। साथ ही साथ ये वात पित्त कफ किस पे काम करती है, सात धातुओं में से किन किन धातुओं पे इसका एक्शन है, शरीर के कौन कौन से अवयवों पे, ऑर्गन पे ये विशेष एक्शन करती है, किन बीमारियों में इसका सेवन करना चाहिए और किन रोगों में त्रिफला से बच के रहना चाहिए ये भी, साथ ही साथ इसकी कितनी मात्रा में कब कब इसका प्रयोग करना चाहिए, ये पूरी की पूरी डिटेल आज इस वीडियो में जानेंगे। तो त्रिफला के इस डिटेल रिव्यू के लिए तैयार हो जाइए। आजकल आपको इंटरनेट पे त्रिफला के बारे में बहुत सारे वीडियोस देखने मिल जाएंगे कि परम रसायन है, त्रिदोष है, ये त्रिदोष पे काम करता है, ये वो ऐसा है। पर आयुर्वेद की जो प्योर परफेक्ट जानकारी है वो शायद थोड़ी रेयर ही आपको देखने मिले। तो आयुर्वेद में तो त्रिफला बनाने को लेकर अलग अलग तरह के मत देखने मिलते हैं। आज हम जिस त्रिफला की बात कर रहे हैं वो शारंगधर संहिता में जो वर्णन आया है उसका बात कर रहे हैं। हम समप्रमाण त्रिफला की बात करेंगे, अर्थात एक भाग आंवला, एक भाग बहेड़ा और एक भाग हरड़, ये तीन चीजें जब समान मात्रा में लेने से जो त्रिफला बनेगा, हम उसकी जो गुण, उसके जो फायदे हैं उसके बारे में बात करेंगे। हमारे देश में 3 नंबर को बहुत महत्व दिया गया है, जैसे कि त्रिदेव या फिर आयुर्वेद में त्रिदोष, त्रिमल, त्रिविध उपस्तंभ, त्रिस्कंध, ऐसे 3 नंबर को बहुत महत्व दिया गया है। तो ऐसे ही जब तीन चीजें कंबाइंड होती हैं, आंवला, हरड़, बहेड़ा, तो उन्हें आयुर्वेद में त्रिफला कहा जाता है। इसका वात पित्त कफ पे अगर एक्शन देखें तो ये कफ और पित्त इन दोनों का शमन करता है, अर्थात कफ के जो रोग हैं या पित्त के रोग हैं उसको शमन करता है, और जो वायु है, जो हवा है, उसको अनुलोमन करता है, अर्थात उसको शरीर से नेचुरल मार्ग से निकालने का काम करता है। हम सभी जानते हैं कि हमारे शरीर में वायु 5 तरह से अलग अलग काम करती है। पहली तो है प्राण वायु, अर्थात आप जो श्वास ले रहे हैं। दूसरी उदान वायु, ये जो आप बोलते हैं या ऊपर की तरफ जो हवा निकलती है वो। तीसरी है व्यान वायु, जो आपके पूरे शरीर में रस, रक्त, इन सभी धातुओं को ब्लड सर्कुलेशन ये सब करती रहती है। चौथी है समान वायु, जो आपके खाने वाने को हजम करती है, खाने के अंदर से जो काम की चीज़ है और बेकार चीज़ है उनको डिवाइड करती है। और पांचवी है अपान वायु, जो मल, मूत्र, मासिक धर्म, शुक्र, गर्भ, इन सबको बाहर निकालने का काम करती है। तो ये जो पांच की पांचों वायु है, जब ये बिगड़ जाएं, ऊपर नीचे होने लग जाएं, तो उनको अगर अनुलोम करना हो, फिर से अपनी जगह पे उनको ले जाना हो, तो ऐसे में जो त्रिफला है वो वात का अनुलोमन करता है। तो वात पित्त कफ में त्रिफला कफ पित्त नाशक और वातानुलोमक ऐसा शब्द हम कह सकते हैं।
फिर धातुओं पे बात करें तो जो हमारे शरीर में 7 धातु हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, ये 7 की सातों धातुओं पे त्रिफला का कुछ ना कुछ हमें एक्शन देखने के लिए मिल जाता है। मलों में जो हमारे शरीर में 3 तरह के मल हैं, स्वेद, मूत्र और पुरुष, अर्थात पसीना, यूरिन और जो स्टूल है, पुरुष है, इन तीनों पे काम करता है। खास करके जो पुरुष है या स्टूल है उस पर इसका विशेष एक्शन है। शरीर के अगर ऑर्गन्स की बात करें तो इसका सबसे ज़्यादा जो मेन इम्पैक्ट है वो आंखों पे है। अगर आपको आंखों की कोई समस्या है तो त्रिफला शब्द आपको हमेशा याद रखना चाहिए। और इंटेस्टाइन जो आपकी अतड़ियाँ हैं उनमें, या फिर एनल रीजन है, गुदा मार्ग है, उन सभी पे, लार्ज इंटेस्टाइन पे और स्किन, त्वचा पे इस औषधि का, त्रिफला खाने का विशेष एक्शन आयुर्वेद में कहा गया है। या एकदम सिंपल भाषा में समझे तो भाई त्रिफला जो है वो पृथ्वी और जल महाभूत इसको डाउन कर देता है और अग्नि और वायु बढ़ा देता है। इसके कारण ये किन किन बीमारियों में विशेष करके लाभकारी है, जिसमें आपको इसका यूज करना चाहिए, वो जानते हैं। तो त्रिफला जब शब्द याद आता है तो वो सबसे पहली बीमारी जो क्लिक होती है ब्रेन में वो है नेत्र रोग। सुश्रुत संहिता में 76 से ज़्यादा आंखों के रोग कहे गए हैं। और आंखों की बीमारी के लिए अगर आपको परम कोई टॉनिक चाहिए, परम औषधि चाहिए, एकदम सस्ती दवा जो कि सबसे बेस्ट काम आंखों के लिए करती हो, तो उसमें त्रिफला नंबर 1 रैंक पे आता है। आंखों की कोई भी समस्या हो, त्रिफला सर्वश्रेष्ठ रूप से उसमें एक्शन करती है। आप इसके पानी से आंखें धो सकते हैं। रात को सोते समय त्रिफला को शहद या घी में विषम मात्रा में मिलाकर खा सकते हैं। तो आंखों को अगर आपको टॉनिक देना है तो ये बेस्ट है। इसके बाद दूसरी जो बीमारी जिसमें ये बहुत अच्छा काम करती है वो है प्रमेह, अर्थात जिसको आजकल बोलचाल की भाषा में डायबिटीज़ बोलते हैं। ऐसे लोग जो खास करके मोटे हैं या ऐसे लोग जो व्यायाम नहीं करते, ज़्यादा खान पान के कारण जिनको शुगर आया है, उस तरह के व्यक्तियों को तो ये विशेष रूप से उपयोगी है, क्योंकि ये मोटापा भी कम करता है और शुगर को भी कंट्रोल करने के लिए एक उत्तम क्वालिटी की ये औषधि है। तीसरी बीमारी जिसमें ये बहुत कारगर इम्पैक्ट इसका देखने मिलता है वो है त्वचा रोग, कुष्ठ रोग। कुष्ठ अर्थात सभी तरह के जो चर्म रोग हैं उन्हें संस्कृत में कुष्ठ कहा जाता है। तो सभी तरह के चर्म रोगों में जबकि वात पित्त कफ तीन के तीनों बिगड़े हुए रहते हैं, ऐसे में जब ये बहुत ज़्यादा टॉक्सिन्स इकट्ठा हो गए हैं, बहुत ज़्यादा वात पित्त कफ बिगड़ गए हैं, ऐसे में त्रिफला का प्रयोग विशेष रूप से उपयोगी है। खास करके ऐसे कुष्ठ जिसमें से कुछ न कुछ स्राव निकलता है, कुछ न कुछ डिस्चार्ज होते रहता है। कई लोग ऐसे होते हैं जो खुजली करते हैं और वहाँ से पानी निकलता है, कान से पानी निकलता है, या शरीर में कहीं भी घुटने के आसपास खुजली की तो वहाँ से पीला मवाद या फिर खून निकलना या पानी निकलना, इस तरह की समस्या होती है। तो उस तरह के कुष्ठों में तो त्रिफला विशेष रूप से उपयोगी है।
त्रिफला का जो एक्शन है, क्योंकि इसके अंदर हरड़ है तो ये सौम्य विरेचक है। सौम्य विरेचक मतलब क्या हुआ, अब पेट साफ करने के लिए आयुर्वेद में 2-3 दवाइयाँ बोली गई हैं, तो उसमें कुछ तो एकदम स्ट्रॉन्ग दवाइयाँ होती हैं, कुछ मीडियम होती हैं और कुछ लाइट दवाइयाँ होती हैं। तो वो जो लाइट हल्की दवाइयाँ हैं जो पेट को बड़े आराम से साफ करने का काम करती है, त्रिफला उसमें से एक है। तो जो बड़े बड़े रोग हैं जिसमें कि बॉडी में सफाई करने के लिए कहा गया है, तो ऐसे में त्रिफला का विशेष रूप से उपयोग किया जाता है, जैसे कुष्ठ है, प्रमेह है, इन सब बीमारियों में। त्रिफला का विशेष एक्शन स्किन के ऊपर बोला गया है, तो वो सिर्फ इंटरनली ही नहीं एक्सटर्नली भी, अर्थात इसका अगर आप लेप भी करें तो बहुत अच्छा है। आपको किसी भी प्रकार का घाव लगा हो, किसी भी प्रकार की चोट हुई हो, इंजरी हुई हो, और अब आप उस घाव को साफ करना चाहते हैं, उस घाव को ठीक करना चाहते हैं, और आपको ये एकदम स्ट्रॉन्ग एंटीसेप्टिक ऐसी दवा चाहते हैं कि जो घाव को बहुत जल्दी भर के ठीक करे, तो ऐसे में 1 से 2 गिलास पानी के अंदर 1 से 2 चम्मच त्रिफला और आधी चम्मच हल्दी डाल के आप उसे बॉईल कीजिए, 1/4 कीजिए, और वो जो पानी है उस पानी से अगर आप किसी भी तरह के घाव को धोते हैं तो ये घाव भरने के लिए एक बेस्ट दवा है। स्किन पे आपको किसी भी तरह का इन्फेक्शन हुआ हो, चोट लगी हो, ऐसे में ये त्रिफला के पानी से, या एक्सीडेंट ही हुआ हो, पस आता हो जो कि सूख नहीं रहा हो, एंटीबायोटिक खाने के बाद भी घाव नहीं भर रहा हो, तो त्रिफला के जल से, त्रिफला के पानी से घाव को धोना उस स्किन डिसऑर्डर को साफ करने के लिए एक बहुत ही असरदार उपाय है। ऐसे लोग जो लोग मोटे हैं, जिनके शरीर में बहुत ज़्यादा फैट इकट्ठा हो गई है, चर्बी बहुत बढ़ गई है, और वो कुछ ऐसा टॉनिक ढूंढ रहे हैं जो कि वेट लॉस करने में उनकी मदद करे, तो भाई त्रिफला परफेक्ट कॉम्बिनेशन है, क्योंकि ये कफ को कम करता है, जो मेद धातु है उसे सुखाने का काम करता है। तो मोटापा मतलब क्या, जब शरीर में पृथ्वी और जल ये दो महाभूत ज़्यादा बढ़ जाएंगे तो भाई मोटापा मतलब सुखाना है, चर्बी को सुखाना है, कफ को सुखाना है, तो त्रिफला परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। तो रोज़ सुबह खाली पेट 1 चम्मच त्रिफला, 1 चम्मच शहद मिलाकर खाना और उसके बाद 3 घंटे तक कुछ नहीं खाना। ऐसे करने से ये मोटापा घटाने में बहुत ज़्यादा असरदार है। साथ ही साथ मोटापे के कारण जो कॉम्प्लिकेशंस आते हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा पसीना आना, बहुत ज़्यादा दुर्गंध आना, शरीर में ताकत न लगना, उन सारे कॉम्प्लिकेशंस को भी त्रिफला कंट्रोल करता है। ऐसे लोग जिनको हाथ पैर में बहुत जलन होती है, शरीर के अंदर बहुत ज़्यादा आग होता है, उन सभी लोगों के लिए भी त्रिफला का शहद के साथ प्रयोग करना बहुत ही उत्तम उपाय है, क्योंकि ये पित्त का शमन करता है। तो अगर आपको कहीं पे भी बर्निंग सेंसेशन हो रहा है, ऐसे पेशेंट जो डायबिटिक फूट के होते हैं, उनको पैरों के अंदर बहुत ज़्यादा आग या जलन होती है, उनके लिए त्रिफला एक अच्छी दवा है।
एसिडिटी की समस्या होती है, खाने के बाद बहुत ज़्यादा एसिड होता है। एसिडिटी बहुत बार लोगों को लगता है केवल पित्त के कारण है, पर एसिडिटी या अम्ल पित्त केवल पित्त के कारण ही नहीं, उसमें कफ का भी बहुत बार इन्वॉल्वमेंट रहता है। तो ऐसे में भोजन के बाद शहद के अंदर त्रिफला मिलाकर खाना एक उत्तम उपाय है। जिन लोगों का पेट साफ नहीं होता है, कब्ज की तकलीफ होती है, जो मोटे लोग हैं, वो लोग अगर रोज खाना खाने के पहले त्रिफला खाते हैं शहद के साथ तो उनके पेट को वो साफ करने में मदद करता है, उन सभी के लिए अच्छा है। जिन लोगों को लंबे समय से कॉन्स्टिपेशन की जैसी समस्याएं हैं, खाना ना पचने के कारण पेट साफ नहीं होता है, या जवानी में ही बाल सफ़ेद होने लग गए हैं, बालों की कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रही है, उन लोगों के लिए त्रिफला एक उत्तम टॉनिक मान सकते हैं। लीवर के लिए अगर आपको कोई आप टॉनिक ढूंढ रहे हैं या स्प्लीन के लिए आप कोई अच्छा टॉनिक ढूंढ रहे हैं, तो ऐसे सारे के सारे कंडीशंस में त्रिफला एक कमाल की दवा है। कई लोगों को कॉन्स्टिपेशन होने के कारण पाइल्स हो जाता है या फिर भगंदर जैसी समस्याएं हो जाती है, मल मार्ग में आपको पस फॉर्मेशन होने लग जाए, तब आपको त्रिफला का सेवन जरूर करना चाहिए। तो त्रिफला कितनी मात्रा में यूज करना चाहिए? 2 ग्राम की मात्रा में त्रिफला ज़्यादा ठीक है। इसकी मात्रा वो लोग बढ़ा सकते हैं जो बहुत मोटे हैं, हैवी हैं, पर 2 ग्राम तक की मात्रा ठीक है, क्योंकि कुछ लोग को त्रिफला लेने के कारण ड्राइनेस, रुक्षता आने लग जाती है। 2 ग्राम दिन में एक बार त्रिफला लेना आपके लिए सेफ है। किस चीज़ के साथ ले सकते हैं? तो त्रिफला 2-3 चीज़ों के साथ लिया जा सकता है, जैसे कि आप शहद के साथ ले सकते हैं अगर मोटे व्यक्ति हैं, कफ के रोग हैं। अगर पित्त की जैसी समस्याएं हैं तो आप त्रिफला को घी के साथ ले सकते हैं, या अगर आप इनमें से कोई चीज़ नहीं चाहते तो गर्म पानी के साथ भी आप त्रिफला का सेवन कर सकते हैं। इसका लेने का बेस्ट टाइम क्या हो सकता है? तो त्रिफला लेने का 2 अच्छा टाइम है। एक तो है सुबह खाली पेट, जिनको वजन घटाना है, कफ पित्त के रोग खत्म करने हैं, उनके लिए सुबह 6 बजे के आसपास आप खाली पेट ले लो और 3 घंटा पेट खाली रखो। ये एक टॉप क्लास तरीका है जिन मोटे लोग हैं, कफ रोग, चर्म रोग, डायबिटीज़ के रोग, इस तरह की समस्याएं हैं। और जिनको आंखों के लिए यूज़ करना है या ENT disorder में यूज़ करना है, उनको रात के समय पे त्रिफला, शहद और घी विषम मात्रा में मिलाकर खाना चाहिए। अब त्रिफला के इतने सारे फायदे होने के बाद भी किन लोगों को त्रिफला नहीं लेना चाहिए? तो जो व्यक्ति पतले हैं उन्हें त्रिफला नहीं लेना चाहिए। जी हाँ, जो लोग पतले हैं, वात वाले रोगी हैं, उन्हें त्रिफला से बचना चाहिए, क्योंकि त्रिफला रुक्षता करता है, तो त्रिफला का प्रयोग आपके लिए अच्छा नहीं है। ऐसे लोग जिनका पेट बहुत सूखा हुआ रहता है, मल एकदम कड़क, एकदम हार्ड आता है, ऐसे में आपके लिए त्रिफला अच्छा नहीं है। उनके लिए अच्छा है जिनका मल बहुत चिपचिपा, स्टिकी आता है, तब तो त्रिफला चलेगा। पर मल की गांठें गिरती हैं, स्टूल बहुत हार्ड आता है, पतले हैं, बॉडी के अंदर ड्राइनेस बहुत है, हाथ पैर में बहुत जल्दी कट्स पड़ने लग जाते हैं, ऐसे समय में त्रिफला अवॉइड करना चाहिए।
गर्भवती महिलाओं को त्रिफला नहीं लेना चाहिए, उनके लिए सेफ नहीं है। गर्भवती महिलाएं त्रिफला के बजाय केवल आंवले का प्रयोग करेंगी तो वो उनके लिए ज़्यादा सेफ है, पर प्रेगनेंसी के टाइम पे त्रिफला से आपको बचना चाहिए। ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा दुर्बल हैं, बहुत सूखे हैं, नाजुक नेचर के हैं, बहुत कमज़ोर हैं या बहुत ज़्यादा हैवी वर्क करते हैं, परिश्रम करते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए त्रिफला नहीं है। त्रिफला किन लोगों के लिए अच्छा है? जो बैठ के काम करते हैं, आराम से काम करते हैं, जो मोटे लोग हैं, एसी में रहते हैं, IT काम करते हैं, या जिनका सिटिंग जॉब का काम ज़्यादा है, इस तरह के लोगों के लिए त्रिफला जो रसायन है वो ज़्यादा अच्छे से काम करता है। बाकी इसका अलग अलग कॉम्बिनेशन के साथ अलग अलग यूज़ हो जाता है। जैसे आरोग्यवर्धिनी के साथ त्रिफला लिया तो वो अन्य सिस्टम पे जाता है, या कामदूधा जैसी औषधियों के साथ, स्वर्ण भस्म के साथ अलग, लोह भस्म के साथ त्रिफला लिया तो बालों पे बहुत काम करता है। तो वो अलग अलग तरह के कॉम्बिनेशन आयुर्वेद में कहे गए हैं। अब लास्ट चीज़, आप घर पे त्रिफला कैसे बना सकते हैं या कितने समय तक टिकाऊ रहेगा, तो सिंपल सी चीज़ है, आंवला, हरड़, बहेड़ा ले आइए, उसका जो छिलका ऊपर का होता है वो छिलका यूज़ करना है। उस छिलके को लेके आप फोड़ के, पीस के, मिक्स करके एक कांच की बॉटल में रख दो। ये 3 से लेकर 6 महीने तक मैक्सिमम इसकी एक्सपायरी डेट होती है, आप जो घर पे बना रहे हैं, तो इतने समय के बीच में आपको त्रिफला यूज़ कर लेना है। कितने समय तक करना है? एक समय पे त्रिफला 3 महीने तक ही यूज़ कीजिए। 3 महीने के बाद फिर इसे छोड़ देना चाहिए, क्योंकि कई बार कुछ औषधियों की आदत लग जाती है, तो कुछ समय तक प्रयोग करके छोड़ दीजिए। हाँ, कोई बीमारी है जैसे कि बहुत लंबे समय से चर्म रोग, डायबिटीज़ है, तो इसे आप लंबे समय तक 6 महीना 1 साल तक भी यूज़ कर सकते हैं। तो आयुर्वेद की एक टॉप क्लास की दवा, एक एकदम सस्ती दवा जो कि हमारे देश में भर भर के अवेलेबल है, आंवला, हरड़, बहेड़ा। ये जो भी बीमारी बताई है या फिर कफ और पित्त के लगभग 60 से ज़्यादा रोग होते हैं, उन सभी में आप त्रिफला का प्रयोग कर सकते हैं। तो आप लोग बहुत लंबे समय से कह रहे थे कि त्रिफला के बारे में वीडियो बताओ जो आयुर्वेद के शास्त्रों के आधार पर हो, ना कि आजकल antibiotic, anti fungal, anti bacterial इस आधार पे नहीं, आयुर्वेद के बेस पे हो। तो ये है त्रिफला का आयुर्वेद विश्लेषण। हाँ, त्रिफला का एक और यूज़ किया जा सकता है रसायन के तौर पे, जिसमें त्रिफला की जो मात्रा है वो बदल दी जाती है। अगर आप उस वीडियो के बारे में भी चाहेंगे तो आप कमेंट करके बताइए, हम उस टॉपिक पे भी आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।